नमस्कार दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल में आप लोगों का स्वागत है। छत्तीसगढ़ में रेलवे विभाग में विभिन्न पदों पर भर्ती के लिए विज्ञापन जारी किया गया है। तो इसके लिए कौन-कौन आवेदन कर सकते हैं, योग्यता क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए, अंतिम तिथि क्या होगा आवेदन करने का, और वीडियो के अंत में आप लोगों को बताने वाला हूं जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन विज्ञापन है वो आप लोग कहां से डाउनलोड कर सकते हो। तो वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, जो विज्ञापन जारी किया गया है वो कार्मिक विभाग बिलासपुर मंडल दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे द्वारा 6 सितंबर 2021 को जारी किया गया है। इच्छुक आवेदक अगर आवेदन करना चाहते हैं तो 11 सितंबर 2021 से लेकर 10 अक्टूबर 2021 रात तेईस बज के उनसठ मिनट तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों, आप लोग यहाँ देख सकते हो ऑनलाइन आवेदन के लिए यहाँ पर वेबसाइट दिया गया है, यहाँ पर जाके आप लोग ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। आप लोग यहाँ पद का नाम देख सकते हो, कोपा, टोटल पदों की संख्या 90 है। वर्गवार आरक्षित पदों की संख्या आप लोग यहाँ देख सकते हो। स्टेनोग्राफर अंग्रेजी और स्टेनोग्राफर हिंदी के लिए जो टोटल पदों की संख्या 30 है। फिटर के 125 पदों पर भर्ती किया जाना है। इलेक्ट्रीशियन के 40 पदों पर भर्ती किया जाना है। वायरमैन के लिए 25 पद है। इलेक्ट्रीशियन मैकेनिक के 6 पदों पर भर्ती किया जाना है। आरएसी मैकेनिक के 15 पदों पर भर्ती किया जाना है। वेल्डर के लिए टोटल पदों की संख्या 20 है। प्लम्बर के लिए 4 पद, पेंटर के लिए 10 पद, कारपेंटर के लिए 13 पदों पर भर्ती किया जाना है। मशीनिस्ट और टनल के लिए 10 पदों पर भर्ती किया जाना है। सीट मेटल वर्कर के टोटल पदों की संख्या 5 है। ड्राफ्टमैन सिविल के लिए 4 पदों पर भर्ती किया जाना है। गैस कटर के टोटल 20 पदों पर भर्ती किया जाना है। ड्रेसर के 2 पद, चिकित्सा प्रयोगशाला टेक्नीशियन पैथोलॉजी के लिए टोटल पदों की संख्या 3 है। चिकित्सा प्रयोगशाला टेक्नीशियन कार्डियोलॉजी के लिए पदों की संख्या 2 है। अस्पतालों और व्यावसायिक स्वास्थ्य केंद्र के लिए मैकेनिक के एक पद पर भर्ती किया जाना है। डेंटल लैब टेक्नीशियन के लिए 2 पद, फिजियोथेरेपिस्ट टेक्नीशियन के लिए 2 पद, अस्पताल अपशिष्ट प्रबंधन तकनीशियन के एक पदों पर भर्ती किया जाना है। रेडियोलॉजिस्ट टेक्नीशियन के 2 पदों पर भर्ती किया जाना है। आप लोग यहाँ वर्गवार आरक्षित पदों की संख्या देख सकते हो, जो टोटल 432 पदों पर भर्ती किया जाना है। आप लोग यहाँ शैक्षणिक एवं तकनीकी योग्यता देख सकते हो। शैक्षणिक योग्यता होना चाहिए 10वीं पास और इसी के साथ अभ्यर्थी को किसी मान्यता प्राप्त संस्था से संबंधित ट्रेड में आईटीआई की परीक्षा उत्तीर्ण होना अनिवार्य है। आयु सीमा होना चाहिए, अभ्यर्थी की आयु होना चाहिए 1/7/2021 को 15 वर्ष से कम नहीं होना चाहिए तथा 24 वर्ष से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अधिकतम आयु में अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति के उम्मीदवारों को 5 वर्ष एवं पिछड़ा वर्ग के उम्मीदवारों को 3 वर्ष एवं दिव्यांग एवं भूतपूर्व सैनिक के उम्मीदवारों को 10 वर्ष की आयु छूट दिया जाएगा।
और दोस्तों, आप लोग पॉइंट नंबर फाइव में पढ़ सकते हो चयन प्रक्रिया के बारे में। प्रवीणता सूची बनाने हेतु निम्नलिखित मापदंड अपनाया जाएगा। अभ्यर्थी द्वारा मैट्रिक के न्यूनतम 50 प्रतिशत अंक अर्हता हेतु आवश्यक होगा तथा आईटीआई में प्राप्त अंक प्रतिशत को समान भारता देते हुए प्रवीणता सूची जारी की जाएगी। अभ्यर्थी आवेदन करते समय अपने दसवीं और आईटीआई के अंक को पोर्टल पर योग्यता सेक्शन में निश्चित रूप से भरें, अन्यथा आपके आवेदन पर विचार नहीं किया जाएगा तथा आपका आवेदन स्वतः निरस्त हो जाएगा। दोस्तों, अगर आप लोग इन पदों के लिए आवेदन करना चाहते हो तो आप लोगों को दसवीं और आईटीआई के अंक को ध्यानपूर्वक पोर्टल पे भरना होगा, अन्यथा आपके आवेदन पर कोई विचार नहीं किया जाएगा या फिर जो आपका आवेदन है वह स्वतः निरस्त हो जाएगा। अगर आप लोगों को इसके बारे में और अधिक जानकारी चाहिए तो इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस विज्ञापन का लिंक दे दूंगा, आप लोग वहां पर जाके डाउनलोड करके देख सकते हो। आशा है कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ताकि ऐसी काम की वीडियो ज़रूरतमंद लोगों तक पहुंच सके। इस वीडियो से रिलेटेड अगर आप लोगों को कोई सवाल है तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए ताकि हम आप लोग के सवालों का जवाब दे सकें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।